Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी यहाँ पर हम एक नया कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं। कुछ स्पेशल टाइप के फंक्शन होते हैं जिनका अगर हमको डेरिवेटिव फाइंड करना है तो हम कैसे कर सकते हैं वो हम सीखेंगे। बाकी जो पिछला वीडियो था इसकी लिंक आपको ऊपर मिल जाएगी। Exercise 5.4 हमारी कंप्लीट हो गई है और जैसे जैसे हमारे चैप्टर कंप्लीट होते जा रहे हैं सभी की playlist की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करते जा रही हूँ, तो वहाँ से आप आसानी के साथ कोई भी चैप्टर देख सकते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम एक नई चीज़ सीखने वाले हैं, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। कहने का मतलब यह है कि कुछ स्पेशल टाइप के फंक्शन होते हैं जिनका डेरिवेटिव फाइंड करने के लिए हमको लॉग की जरूरत लगती है, जिस चीज़ को हम कहते हैं लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। ठीक है, तो अब स्पेशल टाइप के जो फंक्शन होते हैं वो कैसे फंक्शन होते हैं, y equal to f of x equal to function की डिग्री फंक्शन, फंक्शन की डिग्री बोला, फंक्शन की पावर फंक्शन। जैसे कि एक हमारा फंक्शन है u of x और अगर इसकी डिग्री में दूसरा फंक्शन v of x आ जाए तब इस कंडीशन में हम इसका डेरिवेटिव कैसे फाइंड करेंगे, लॉग की हेल्प से फाइंड करेंगे और इसी को हम कहते हैं लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। क्लियर। अब जैसे मान लीजिए x की डिग्री 2 होता है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर d upon D x किसका फॉर्मूला लगाते हैं, x की डिग्री n का। तो यहाँ पर कुछ ना कुछ नंबर है, लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फंक्शन की डिग्री में ही एक फंक्शन दे दिया गया है। जब इस तरह के फंक्शन होते हैं तो इनको आसानी से सॉल्व करने के लिए हम लॉग का यूज करते हैं। अब कैसे करेंगे, क्या पूरा प्रोसीजर रहेगा, इस प्रोसीजर को समझेंगे और फिर हम एग्जाम्पल करेंगे जिससे आपको एक एक चीज क्लियर हो जाएगी। इसी तरह के सारे क्वेश्चन जो हैं वो है हमारी Exercise 5.5 में। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो हमने ये समझ लिया कि भाई एक्चुअल में लॉगरिथमिक फंक्शन, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन है क्या चीज़। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए हमको कोई फंक्शन you x की डिग्री we x यानी फंक्शन की डिग्री फंक्शन दिया गया है, तो इसका डेरिवेटिव फाइंड करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, बोथ साइड लॉग ले लेते हैं। ठीक है, तो ये तो हमारा फंक्शन है y equal to f of x equal to this. आप चाहें तो y equal to this लिख लें या फिर f of x equal to this लिख लें, आपकी चॉइस है। तो यहाँ पर हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो जैसे हमारे पास फंक्शन है y equal to u of x की डिग्री में हमको दे दिया गया है v of x, दूसरा फंक्शन। ठीक है, अब अगर इसका डेरिवेटिव फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, टेकिंग लॉग बोथ साइड। ठीक है, ठीक है, इससे क्या होगा देखिए, सबसे पहले तो हमने लिया लॉग इस तरफ, तो ये हो गया लॉग y इक्वल टू, यहाँ पर क्या हो जाएगा लॉग u of x की डिग्री v of x। अब यहाँ पर काम आएंगे वो सारी प्रॉपर्टीज जो हमने Exercise 5.4 के इंट्रोडक्शन में देखी थी। लॉग की प्रॉपर्टीज पढ़ी थी, लॉग का डेरिवेटिव पढ़ा था और इसके बाद एक्सपोनेंशियल फंक्शन है उसका भी डेरिवेटिव पढ़ा था। तो हमारा यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला यूज आएगा, log m की डिग्री n, तो ये क्या होता है n log m, यही होता है, ये n आगे आ जाता है, तो ये फॉर्मूला यहाँ पर काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये log y तो अपना एज इट इज रहने दीजिए, ये जो v of x है यहाँ आ जाएगा मल्टीप्लाई में v of x into log u of x as it is है अपना, ठीक, समझ में आ गई बात। ये जो v of x है यहाँ आ गया, ये जो डिग्री में फंक्शन था यहाँ आ गया, और log u of x as it is, इस फॉर्मूले की हेल्प से, इस प्रॉपर्टी की हेल्प से। अब यहाँ पर आप देखें ये आपका एक अलग फंक्शन बन गया, ये आपका एक अलग फंक्शन बन गया, यानी कि अब आप यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन कर सकते हैं इस फंक्शन का, क्योंकि यहाँ पर प्रोडक्ट रूल आप लगा सकते हैं। लेकिन जब इस तरह का दिया था तब आप क्या करते, ठीक है। तो जब इस तरह के फंक्शन आपको जैसे दिखते हैं कि कोई भी फंक्शन की डिग्री में भी कोई फंक्शन है, ठीक है, तो उस कंडीशन में हमको क्या करना है, जो लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन है उसका यूज करना है। तो अब ध्यान से देखें, पूरा प्रोसीजर यहाँ पर समझ लीजिए, एग्जाम्पल करेंगे तो आपको सारी चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर अब हम लगाएंगे differentiating both side with respect to x, ठीक है। तो मैं ये लिख नहीं रही हूँ, सिर्फ डायरेक्ट डेरिवेटिव अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। तो d upon d x of log y equal to d upon d x of v of x into log u of x। अब आपको क्लियरली दिख रहा है कि यहाँ पर दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में है, मतलब डेरिवेटिव का प्रोडक्ट रूल यहाँ पर लगेगा, तो लगा देते हैं। तो ये हमारी एक अलग चीज़ है, ठीक है, यहाँ से हमने स्टार्ट किया हमारा जो भी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो log y का डेरिवेटिव, तो हमने फॉर्मूला पढ़ा था d upon d x of log x, ये क्या होता है अपना वन अपॉन एक्स, लेकिन x का भी डेरिवेटिव फाइंड करते हैं x के रिस्पेक्ट में, तो ये तो वन हो जाता है, इसलिए सिर्फ वन अपॉन एक्स दिखता है हमको। लेकिन यहाँ पर देखें log y है, तो log y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा अपना वन अपॉन y, लेकिन d upon d x of किसका करेंगे हम, y का। Y का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे, जैसे log x का डेरिवेटिव फाइंड करने के लिए ये हो गया वन अपॉन एक्स, फिर x का भी डेरिवेटिव फाइंड किया, लेकिन dx से dx कैंसिल होकर वन हो गया, लेकिन यहाँ dy से dx थोड़ी कैंसिल होगा, ठीक, क्लियर। अब यहाँ का हो गया, अब इस तरफ की बात करते हैं, तो पहला फंक्शन है, ये दूसरा फंक्शन है, तो फर्स्ट इंटू सेकंड फंक्शन का डेरिवेटिव किस तरीके से फाइंड करते हैं अपन, फर्स्ट का derivative second as it is plus second का derivative first as it is, ठीक। तो प्रोडक्ट रूल अप्लाई कर रहे हैं हम, तो यहाँ पर देखें ध्यान से, सबसे पहले पहला जो फंक्शन है इसका डेरिवेटिव फाइंड होगा, सेकंड एज इट इज रहेगा, तो यहाँ पर log u of x अपना एज इट इज, ठीक है, d upon d x of v of x, clear. फिर बीच में लगेगा प्लस, फिर v of x as it is d upon d x of log, थोड़ा सा सही से लिखती हूँ, जगह की कमी आ रही है, ठीक, हमने क्या किया, फर्स्ट का derivative second as it is, फिर सेकंड का derivative first as it is, यही होता है हमारा प्रोडक्ट रूल। चलिए थोड़ा सा और इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो ये जो लॉग यू ऑफ एक्स है ये तो हमारा as it is, v of x का डेरिवेटिव या तो d upon d x of लिखा रहने दो या फिर v डैश एक्स कर लो, तो ये कर लो ये कर लो कोई दिक्कत नहीं है। Plus v of x as it is, log x का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स और d upon d x of u of x. ठीक है, तो ये चीज़ तो मैंने आपको बताई थी कि फंक्शन के अंदर अगर फंक्शन होता है तो उसका डेरिवेटिव फाइंड करते हैं। तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, इसके लिए एक्स क्या है यू ऑफ एक्स, इसके बाद d upon d x of u of x. ठीक है, इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो log u of x as it is, v dash x plus v of x और अपॉन में यू ऑफ एक्स इसके अपॉन में लिख लेंगे और मल्टीप्लाई में यू डैश एक्स, तो डी अपॉन डी एक्स को हमने डैश के फॉर्म में लिख लिया। ठीक है, अब आखिरी जो हमारा है स्टेप वो क्या है वो और देख लीजिए। तो जो स्टेप है किसी भी, अ, इस तरह के फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड करने की वो यही रहेंगी हर क्वेश्चन में, आपको ध्यान रखना है। अब ये जो y है ये आप देख रहे हैं कि d y upon d x find करना है, हमको डेरिवेटिव फाइंड करना है, तो इसके मल्टीप्लाई में जो भी होगा उसको उस तरफ भेजेंगे। तो यहाँ पर वन अपॉन वाई है, वाई डिवाइड में उस तरफ जाके मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा d y by d x equal to y multiply में आ गया और ये पूरा हमारा as it is log u x v dash x plus v x upon u x into u dash x. अब यहाँ पर y की वैल्यू हमको पुटअप करना है। Y की वैल्यू क्या थी हमारी, y इक्वल टू था u of x की डिग्री v of x, तो यहाँ लिख देना है आखिर में। तो ये हो जाएगा अपना dy by d x equal to u x की डिग्री we x, और ये पूरी की पूरी सेम टू सेम चीज़ इसके अंदर हमको लिखनी है जो हमारे स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखी हुई है। तो इस तरीके से आपको इस तरह के फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड करना है अगर फंक्शन की पावर फंक्शन है तो। समझ में आ गई, प्रोसीजर हमने समझा है, हो सकता है कि थोड़ा बहुत आपको रह गया हो, डाउट रह गया हो, लेकिन इसी चीज़ को एग्जाम्पल से करेंगे तो आपको ये पूरी चीज़ क्लियर हो जाएगी। तो ये तो पूरी मेथड मैंने आपको बताई है कि मेथड क्या अप्लाई होगी अगर किसी फंक्शन की डिग्री में कोई फंक्शन आ जाए तो। तो सबसे पहले वीडियो को पॉज करके आप इसको नोट कर लीजिए। अब हम एक एग्जाम्पल करेंगे तो ये पूरी चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी। और ये हमने क्या किया है, y की वैल्यू रखी है और इस ब्रैकेट के अंदर ये पूरी की पूरी चीज़ एज इट इज आई।
ठीक, क्लियर। चलिए अब इसमें एक छोटी सी चीज़ और रह गई है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, जैसे y equal to log x हमने पढ़ा था Exercise 5.4 के इंट्रोडक्शन में कि जो हमारा लॉग फंक्शन रहेगा इसका जो डोमेन रहता है वो क्या रहता है, ऑल पॉजिटिव रियल नंबर, क्योंकि ये नेगेटिव वैल्यूज के लिए डिफाइन ही नहीं होता। ये चीज़ तो आपको क्लियर है, ठीक है, कि जो हमारा लॉग फंक्शन होता है ये नेगेटिव वैल्यूज के लिए, यानी कि अगर इसमें हम कोई वैल्यू इनपुट करते हैं इस प्लेस पर तो कोई भी नेगेटिव वैल्यू के लिए क्या होता है, डिफाइन ही नहीं होता है। इसका जो डोमेन होता है वो ऑल रियल नंबर्स होते हैं, लेकिन पॉजिटिव वाले रियल नंबर्स, और जो रेंज होती है, रेंज तो ऑल रियल नंबर्स में पॉजिटिव नेगेटिव जीरो सारे आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमको यही बोला गया है कि अगर हम लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन इस प्रोसेस का यूज़ करते हैं, इस मेथड का यूज़ करते हैं, तो हमको ये चीज़ ध्यान रखनी है, क्योंकि लॉग हमारा यहाँ पर भी लगेगा, यहाँ पर भी लगेगा। तो हमारा जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स और ये जो बेस वाला you of x है, ये दोनों जो है ये पॉजिटिव होने चाहिए, तभी जाके ये जो हमारी मेथड है ये अप्लाई हो पाएगी, अदरवाइज नहीं हो पाएगी। अब आप बोलेंगे क्यों, क्योंकि सीधी सी बात है, अगर आप यहाँ पर लॉग लगा रहे हैं और यहाँ पर भी लॉग लगा रहे हैं तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि ये जो वैल्यू है ये पॉजिटिव हो। जैसा कि मैंने आपको बताया अभी कि यहाँ पर हमारा जो भी वैल्यू आएंगी वो आएंगी सारे के सारे पॉजिटिव रियल नंबर, तो यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू हम नहीं ले सकते, क्योंकि अगर नेगेटिव वैल्यू ली तो पहली बात तो लॉग ही हमारा डिफाइन नहीं होगा, और लॉग डिफाइन नहीं होगा तो लॉग लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन ये जो मेथड है ये भी अप्लाई हो ही नहीं पाएगी। क्लियर, समझ में आ गई बात। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है जब आप ये मेथड अप्लाई कर रहे हैं तो जो आपका फंक्शन है और यहाँ पर फंक्शन की पावर फंक्शन वाला ये जो बेस वाला फंक्शन है ये क्या होना चाहिए, पॉजिटिव वैल्यू होनी चाहिए, दैट्स इट, पॉजिटिव फंक्शन होना चाहिए। ठीक, क्लियर। तो क्या हमको बोला गया है कि जो एफ ऑफ एक्स है और जो you of x है यहाँ पर ग्रेटर देन जीरो होने चाहिए, मतलब पॉजिटिव होने चाहिए, दैट्स इट. क्लियर, समझ में आ गई बात। इतनी छोटी सी बात बोली गई है। और अभी हमने जो मेथड देखी उस मेथड को ही हम कहते हैं लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। तो आई होप कि लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन आपको क्लियर हो गया होगा और ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका ये जो फंक्शन है और जो बेस वाला फंक्शन है ये दोनों की जो वैल्यू है ये पॉजिटिव होनी चाहिए, पॉजिटिव फंक्शन होनी चाहिए। क्लियर, ठीक। चलिए अब हम करते हैं एग्जाम्पल। तो यहाँ पर हमने लिया है example number 30, differentiate this with respect to x. X के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, क्लियरली बोला गया है, तो चलिए करते हैं। तो सबसे पहले ये जो फंक्शन है इसके इक्वल टू में कुछ नहीं दिया, तो हमने क्या सपोज किया, यहीं पर कर लेते हैं, क्वेश्चन को मैं हटा देती हूँ। Let y equal to this, ठीक है, y इक्वल टू दिस। और एक और स्टेप यहाँ पर हम कर सकते हैं क्या, ये जो रूट है इसको हम कन्वर्ट कर देते हैं डिग्री में, ठीक है, क्लियर, समझ में आ गई बात। अब आप सोचेंगे कि यहाँ तो फंक्शन की डिग्री कोई ना कोई नंबर आ गया, यानी x की डिग्री n, यानी x की पावर n वाला फॉर्मूला आप लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं, लेकिन लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन से ये बड़ी ही आसानी के साथ हो जाएगा। क्लियर, कैसे, चलिए करते हैं। तो सबसे पहले तो y इक्वल टू ये सपोज किया, रूट को हमने वन अपॉइंट टू डिग्री लगा दिया, ठीक है। अब देखें आप, सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, बोथ साइड लेंगे लॉग, तो आपको लिखना है टेकिंग लॉग बोथ साइड्स, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हमने लिया लॉग y इक्वल टू, यहाँ पर लेंगे log x minus three x square plus four upon three x square plus four x plus five, इसकी डिग्री वन अपॉन टू। तो यहाँ पर फिर से लॉग की जो प्रॉपर्टी है लॉग m की डिग्री n, तो ये n आगे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर log y equal to n log, और ये पूरा इसके लिए क्या है, m का काम कर रहा है, तो ये हो गया x minus three x square plus four upon three x square plus four x plus five. Clear, ठीक है। अभी हमने देखा था एन लॉग एम का फॉर्मूला कैसे लगाना है, ये है लॉग एम की पावर एन, तो एन लॉग एम। अब, अब यहाँ पर फिर से प्रॉपर्टी लगेगी आपकी, कौन सी, पहली चीज तो ये क्या है, लॉग एम अपॉन एन है, क्या है फॉर्मूला मैं आपको समझा देती हूँ, लॉग एम अपॉन एन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये log m minus log n ये होगा, ठीक है। तो लॉग एम माइनस एन लगा देते हैं। अब जो न्यूमरेटर है उसमें देखें, एक ये फंक्शन है, मल्टीप्लाई में ये दूसरा फंक्शन है, तो एक और फॉर्मूला भी यहाँ पर लगने वाला है लॉग एम इंटू एन, तो ये हो जाएगा log m plus log n। और अगर ये दोनों एक साथ दिए हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर log this plus this minus this, या फिर चलिए एक एक करके लगाते हैं। ये वन अपॉइंट टू तो अपना रहने दीजिए एज इट इज, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, लॉग एम, ठीक, log m minus log n, three x square plus four x plus five. अभी हमने क्या किया, लॉग एम अपॉन एन, तो log m minus log n, ये वाली प्रॉपर्टी अप्लाई कर दी। अब यहाँ पर हमने देखा कि भाई यहाँ पर फिर से दो फंक्शन मल्टीप्लाई में है, तो लॉग एम इंटू एन वाला फॉर्मूला लग जाएगा, तो वन अपॉइंट टू अपना एज इट इज रहने दो। यहाँ पर क्या हो जाएगा अपना log x minus three plus log x square plus four, बाकी ये अपना as it is minus log three x square plus four x plus five. समझ में आ गई बात? ठीक, सबसे पहले हमने क्या किया, log m minus log n, फिर हमने देखा कि log m into n फिर से आ रहा है दूसरा वाला फॉर्मूला, तो log m plus log n ये अपना as it is one upon two अपना बाहर चल रहा है और log y अपना एज इट इज चल रहा है। ठीक है, अब इस कंडीशन में हम इसका डेरिवेटिव फाइंड कर सकते हैं बड़ी आसानी के साथ, क्योंकि देखो यहाँ पर भी log x, log x, log x का फॉर्मूला लगाना है और हमारा यहाँ पर डेरिवेटिव आ जाएगा। तो चलिए करते हैं इसको आगे। तो ये दो फॉर्मूले हमारे लगे हैं, दो प्रॉपर्टीज लगी हैं यहाँ पर, तो चलिए करते हैं। तो अब यहाँ पर मैं d upon d x of log y, d upon d x of log x minus three, d upon d x of log x square plus four minus d upon d x of log three x square plus four x plus five, ये नहीं लिख रही, आपको लिखना है। ठीक है, मैं डायरेक्ट डेरिवेटिव फाइंड कर रही हूँ। तो अब आप देखें लॉग y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, वन अपॉन वाई, फिर y का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा d y by d x, x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना। ठीक है, अब ये जो वन अपॉन टू है रहने दीजिए, हम अंदर में डेरिवेटिव लगा रहे हैं, तो d upon d x of log x minus three, क्योंकि एक स्टेप मैं खा गई हूँ, वो स्टेप आपको नहीं खाना है, वो स्टेप आपको लिखना है। ठीक है, क्योंकि हमारे पास थोड़ी सी जगह की कमी है। सो अब देखें log x minus थ्री का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, one upon x minus three, क्योंकि log के लिए ये x का काम कर रहा है, log x one upon x, लेकिन x का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो x माइनस थ्री का अगर डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, या फिर लिख लेते हैं कि d upon d x of x minus three, ताकि कोई कंफ्यूजन हो ही ना, बीच में प्लस है, प्लस लगा दीजिए, log x square plus four, ये क्या हो जाएगा one upon x square plus four, log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, अब x का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा d upon d x of x square plus four. Clear? ठीक, अब यहाँ बीच में माइनस है, माइनस लगा दीजिए, log x का डेरिवेटिव वही one upon three x square plus four x plus five, लेकिन इसका भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो ठीक, समझ में आ गई बात। तो log x का derivative one upon x, but x का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे, फिर log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, ठीक, फिर d upon d x of x square plus four, फिर बीच में माइनस है, माइनस लगा है, log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, फिर x का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे। ठीक है, एक स्टेप और लगेगी इसको। तो देखिए सबसे पहले तो वीडियो को पॉज करके आप इतना पूरा नोट कर लीजिए, इसके आगे का जो सॉल्यूशन है वो हम यहाँ से करेंगे। ठीक, चलिए, तो नोट आपने कर ही लिया होगा वीडियो को पॉज करके, अब यहाँ से हम सॉल्व करेंगे इसको।
तो आप देखें ये तो हमारा एज इट इज़, ये अपना अलग चल रहा है, ठीक। तो ये जो है one upon y as it is d y by d x equal to one upon two as it is. अब देखें one upon x minus three तो एज इट इज है, d upon d x of x minus three, तो एक्स का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में वन और कांस्टेंट वैल्यू का डेरिवेटिव जीरो, तो वन माइनस जीरो वन, तो वन को तो लिखेंगे नहीं, तो ये आ गया अपना one upon x minus three, ठीक। बीच में प्लस है, प्लस लगा दीजिए। अब यहाँ पर one upon x square plus four तो एज इट इज रहेगा, d upon d x of x square plus four, तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा two x, n x n minus one वाला फॉर्मूला लगेगा, तो two x two minus one मतलब टू एक्स प्लस फोर का डेरिवेटिव जीरो, तो two x plus zero two x, तो ये आ गया टू एक्स और जो एक्स स्क्वायर प्लस फोर है ये एज इट इज, ठीक। आगे बढ़ते हैं, बीच में क्या है माइनस लगा दीजिए, one upon three x square plus four x plus five as it is, इसका डेरिवेटिव फाइंड करना है, ध्यान दें आप, तो थ्री एक्स स्क्वायर, या फिर थोड़ा सा यहाँ पर समझा देती हूँ मैं आपको, three x square plus four x plus five, तो यहाँ डेरिवेटिव लगेगा, यहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले एक्स की डिग्री टू है तो n x n minus one, तो टू आगे आएगा, तो three two jar six x, two minus one one plus four x का डेरिवेटिव, एक्स का डेरिवेटिव वन, तो यहाँ बचा फोर, कॉन्स्टेंट वैल्यू का डेरिवेटिव जीरो, तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस फोर, तो सिक्स एक्स प्लस फोर और one upon three x square minus plus four x plus five as it is, तो three x square plus four x plus five as it is, clear, ठीक। चलो तो ये एक स्टेप और हटा रही हूँ मैं। चलिए तो अब बाकी सब कुछ हो चुका है, अब हम क्या करेंगे, d y upon d x find करना है, तो ये जो y है डिवाइड में उस तरफ जाके मल्टीप्लाई में जाएगी, तो d y by d x equal to ये y जो है ये इधर चले जाएगी, y upon two as it is, बाकी ये सारी चीज़ें as it is, one upon x minus three plus two x upon x square plus four minus six x plus four upon three x square plus four x plus five, ठीक है। अब लास्ट चीज़ हमको क्या करना है, ये जो y है इसकी वैल्यू क्या थी हमारी ये, तो वापस से यही का यही y की प्लेस पर हमको पुटअप कर देना है। और यहाँ पर जो वन अपॉन टू डिग्री है ये सॉल्यूशन के लिए हमने करी थी, इसको वापस से हम रूट लगा देंगे, तो ये क्या हो जाएगा अपना वन अपॉन टू तो एज इट इज, y की जगह पे ये पूरी वैल्यू रूट के अंदर X minus three x square plus four upon क्या है three x square plus four x plus five, बाकी ब्रैकेट के अंदर जो सारी चीज़ें हैं वो लिख देंगे one upon x minus three plus two x upon x square plus four minus six x plus four upon three x square plus four x plus five. ठीक, तो लीजिए ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर थर्टी, इसका आ गया ये d y by d x. तो इस तरीके से आप करेंगे तो सीधे सीधे फॉर्मूले मिल जाएंगे। चेन रूल हर जगह लगेगा ही लगेगा, क्योंकि फंक्शन के अंदर फंक्शन तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, इसलिए चेन रूल को बहुत अच्छे से कर लेना है। ठीक है, तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर थर्टी। अब हम करेंगे next. So example number thirty one, differentiate a to the power x with respect to x where a is a positive constant. तो यहाँ पर हमने सपोज किया है let y equal to a की पावर x। तो देखिए इसका फॉर्मूला तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ क्या होता है, a की पावर x का जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, a की power x log a base e। तो फॉर्मूला आपको पता ही है, लेकिन अगर मान लीजिए डेरिवेटिव हमको फाइंड करना भी हमको बोले जाता है कि करिए आप इसका डेरिवेटिव फाइंड, तो बिल्कुल लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन से हम इसका डेरिवेटिव फाइंड कर सकते हैं, शो कर सकते हैं किस तरीके से करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ तो वही कि एक ही डिग्री में है x, x क्या है हमारा एक फंक्शन ही है, ठीक है। तो क्या करेंगे यहाँ पर सबसे पहले तो टेकिंग लॉग बोथ साइड्स, ठीक है। तो यहाँ हमने लिया log y equal to log a की पावर x, तो यहाँ पर वही n log m वाला फॉर्मूला लगेगा, तो log y equal to x into log a base e। तो देखिए जब मैंने आपको लॉग लॉगरिथमिक फंक्शन बताया था तभी मैंने आपको बताया था कि अगर बेस में कुछ नहीं लगा है मतलब आपको यही समझना है कि ये आपका नेचुरल लॉग है। नेचुरल लॉग मतलब बेस ई वाला लॉग, ठीक है। तो ये हो गया लॉग ए। अब इसके बाद अब ये सिंपल हो गया है, अब हम इसमें डेरिवेटिव इसका फाइंड कर सकते हैं। तो वही differentiating with respect to x both sides, इस तरीके से आपको लिखना है, कर देते हैं। तो वही d upon d x of log y equal to d upon d x of x into log a, ठीक। अब यहाँ पर एक चीज़ देखें, अब आपको ये देखना है कि भाई हमारा a कांस्टेंट है तो log a भी हमारा पूरा कांस्टेंट हो जाएगा, तो इसको हम अलग कर लेंगे, x का डेरिवेटिव फाइंड कर लेंगे। यहाँ पर देखें जो log y है इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, वन अपॉन वाई, फिर y का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो dy by d x हो जाएगा इक्वल टू log a अपना एज इट इज, x का जो डेरिवेटिव है x के रिस्पेक्ट में वन, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका log a, ठीक है। ये जो y है ये डिवाइड में उस तरफ जाके मल्टीप्लाई में जाएगा, तो dy by d x equal to y into log a। अब y इक्वल टू क्या था हमारा, देख लीजिए a की पावर x, तो ये हो जाएगा a की power x log a, base e लगाना है तो लगा दीजिए सभी जगह, ठीक, क्लियर। तो ये आ गया आपका dy by d x, a की power x log a base e। तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर 31। अब हम करेंगे नेक्स्ट एग्जाम्पल। तो अब हम करेंगे next example, example number 32। Example number 32 में हमको बोला जा रहा है डिफरेंशिएट x की degree sine x, x is greater than 0 with respect to x, ठीक है। तो हमने सबसे पहले तो सपोज कर लिया है कि let y equal to x की डिग्री साइन x। अब आप देख पा रहे हैं x भी हमारा एक फंक्शन है और इसकी पावर में, इसकी डिग्री में जो है साइन x वो भी एक क्या है हमारा फंक्शन ही है, ठीक है। तो यहाँ पर फंक्शन की डिग्री फंक्शन, तो ये आसानी के साथ किससे सॉल्व हो सकता है, हमारा लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन से। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बोथ साइड लॉग लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर लिया log y equal to log x की डिग्री साइन x, और अगर लॉग में कोई बेस नहीं लगा इसका मतलब क्या है कि ये हमारा नेचुरल लॉग है, मतलब बेस ई वाला लॉग है, ठीक है। अब ये लॉग y हमारा एज इट इज, वही यहाँ पर लॉग m की डिग्री n वाला फॉर्मूला, तो n लॉग m, ये साइन x आ जाएगा आगे। अब आप देखें साइन x एक अलग फंक्शन है, लॉग x एक अलग फंक्शन है, दोनों मल्टीप्लाई में है। अब हम यहाँ पर इसका डेरिवेटिव फाइंड कर सकते हैं आसानी के साथ। तो वही differentiating with respect to x, both sides भी लिख दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए d upon d x of log y, d upon d x of sine x into log x, ठीक। तो log y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, one upon y, log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स होता है, यहाँ y है तो y, फिर y का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो d y by d x equal to, अब यहाँ पर लगेगा आपका प्रोडक्ट रूल, तो पहले फंक्शन का डेरिवेटिव दूसरा एज इट इज, तो log x as it is रहेगा, साइन x का डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ कॉस x, फिर बीच में प्लस, फिर हमारा log x का डेरिवेटिव होगा sine x as it is रहेगा, तो साइन x अपना as it is, log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, ठीक, क्लियर। चलिए अब dy by d x अपना एज इट इज, हमको dy by d x चाहिए तो वन अपॉन वाई जो है ये उस तरफ जाएगा, तो y डिवाइड में उस तरफ जाके मल्टीप्लाई में, तो ये आ गया y log x into cos x plus sin x upon x। अब बस y की वैल्यू यहाँ पर पुट अप कर दो, तो y क्या था हमारा x की डिग्री sin x, तो dy by dx equal to यहाँ पर क्या आ जाएगा, x की डिग्री साइन x और इसके अंदर क्या है अपना sine x upon x log x cos x, log x cos x plus sine x upon x. अब अगर इसको अंदर मल्टीप्लाई करके कुछ और आगे सॉल्व हो सकता है तो कर सकते हैं, और अगर ऐसा लग रहा है कि नहीं होगा तो उसको इतना भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको सॉल्व करेंगे आगे। तो देखिए ये हो गया अपना d y by d x equal to x की डिग्री साइन एक्स अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, एक्स की degree sine x log x cos x, बीच में प्लस, अब इसका यहाँ पर भी मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या हो जाएगा, एक्स की डिग्री साइन एक्स मल्टीप्लाई में साइन एक्स है ही, अपॉन में है एक्स। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम सॉल्व कर सकते हैं इसको, और ज़्यादा कुछ भी नहीं है। तो एक्स की degree sine x cos x log x plus, अब ये जो x है ये अगर ऊपर जाता है तो इसकी डिग्री जो है नेगेटिव हो जाएगी, बस इतने ही है और कुछ नहीं। तो x की डिग्री साइन एक्स अपना है ही, x की डिग्री आ जाएगा माइनस वन और साइन एक्स मल्टीप्लाई में है ही, ये x जो है इसकी डिग्री कुछ नहीं मतलब वन है, ऊपर जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा बस। तो ये हो जाएगा x की degree sine x cos x into log x plus, अब इन दोनों का बेस सेम है तो जो डिग्री है वो ऐड हो जाएगी, तो sine x plus minus one, तो प्लस माइनस माइनस तो साइन एक्स माइनस वन, तो एक्स की डिग्री हो जाएगा sine x minus one into sine x, बस और कुछ भी नहीं है इसमें एक्स्ट्रा, ठीक। तो ये आ गया आपका d y by d x. तो ये आप खुद से देख लीजिएगा कि अगर मान लीजिए इसको अंदर मल्टीप्लाई करने पे कुछ थोड़ा और सॉल्व हो जा रहा है तो कर दीजिए, अदरवाइज इतना भी ठीक है, ठीक है। तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर 32। सो अब हम कर रहे हैं next example, example number 33, find d y by d x if y की डिग्री x प्लस x की डिग्री y प्लस x की degree x equal to a की डिग्री b, ठीक है। तो ये हमारा फंक्शन है, यहाँ पर हमको d y by d x find करना है, इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल ध्यान से समझना है, ठीक है। तो चलिए इसको करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये देखें कि ये हमारा फंक्शन की डिग्री फंक्शन है प्लस फंक्शन की डिग्री फंक्शन प्लस फंक्शन की डिग्री फंक्शन, तो अपने आप में यहाँ पर तीन अलग अलग फंक्शंस, वो भी कैसे वाले, फंक्शन की डिग्री फंक्शन वाले को तीनों को ऐड करके हमको दिया है कि इसका d y by d x find करना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, वन बाय वन अलग अलग फाइंड करेंगे और लास्ट में तीनों को हम ऐड कर देंगे। कैसे, थोड़ा सा समझिएगा। हमने क्या सपोज किया, let U equal to ये y की degree x, v equal to x की degree y, w equal to x की डिग्री x। समझ में आ रही बात? इसको सपोज करा u, इसको v, इसको w, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, u plus v plus w equal to a की डिग्री b तो अपना एज इट इज ही है। समझ में आ गई बात थोड़ी बहुत, ठीक है। इसको u सपोज करा, इसको v, इसको w, तो u plus v plus w equal to a की डिग्री b, ठीक। अब हम इसका डेरिवेटिव अगर फाइंड करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिखेंगे हम differentiating with respect to x, तो ये क्या हो जाएगा, d upon d x of u plus d upon d x of v plus d upon d x of w, और ये हमारी कांस्टेंट वैल्यू है क्योंकि बेस भी कांस्टेंट है, डिग्री भी कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, जीरो, तो इसका डेरिवेटिव हो गया जीरो। ये बात क्लियर हो गई। इसको दे दीजिए आप इक्वेशन नंबर वन। अब आप ध्यान दें कि अगर हम u का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में फाइंड कर लें, v का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में फाइंड कर लें और w का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में फाइंड कर लें अलग अलग, और फिर तीनों को ऐड कर दें, तो हमको dy by D x मिल ही जाना है। क्लियर, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम यही करेंगे, ध्यान दें। तो सबसे पहले हमको क्या फाइंड करना है, d u upon d x, मतलब u का डेरिवेटिव फाइंड करना है। और u का डेरिवेटिव फाइंड करने के लिए देखें फंक्शन की डिग्री फंक्शन है, तो सबसे पहले फर्स्ट यहाँ पर u इक्वल टू क्या है अपना, y की डिग्री x, यही है, ठीक। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप करेंगे अपन, है ना। U इक्वल टू क्या है, y की डिग्री x है और u का ही डेरिवेटिव फाइंड करना है, लेकिन यहाँ पर लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन का यूज करके ही हम कर पाएंगे। तो टेकिंग लॉग बोथ साइड, तो ये हो जाएगा लॉग u इक्वल टू, अब ये आगे आ जाएगा वही एन लॉग एम वाला फॉर्मूला, तो x लॉग y, ठीक, एक स्टेप एक्स्ट्रा कर दी मैंने। अब आगे देखें तो यहाँ पर अब हम डेरिवेटिव लगा सकते हैं, मतलब डिफरेंशिएशन का डिफरेंशिएशन लगा सकते हैं। तो d upon d x of log u, d upon d x of x into log y, clear. अब लॉग यू का डेरिवेटिव वही उसी तरीके से करना है, वन अपॉन यू, और फिर यू का भी डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो d u upon d x जैसे वाई के लिए होता था। अब यहाँ पर फर्स्ट इंटू सेकंड, दो फंक्शन का डेरिवेटिव, प्रोडक्ट रूल लगेगा, तो फर्स्ट का डेरिवेटिव एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा वन, और log y as it is, तो लॉग वाई अपना एज इट इज, एक्स का डेरिवेटिव वन तो नहीं लिखेंगे, बीच में प्लस, फिर एक्स एज इट इज आ जाएगा और लॉग वाई का डेरिवेटिव वन अपॉन वाई और वाई का डेरिवेटिव हो जाएगा d y by d x.
तो जब x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं और फंक्शन में y है या u है तो उसका भी डेरिवेटिव फाइंड करना, इस चीज़ का हमको ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए u था और किसके रिस्पेक्ट में कर रहे थे, x के रिस्पेक्ट में, तो log u हुआ वन अपॉन u, फिर u का भी तो करेंगे तो du upon dx। ऐसे ही हमने यहाँ पर क्या किया, फर्स्ट इंटू सेकंड यानी प्रोडक्ट रूल, तो log y as it is, x का derivative one plus x as it is, log y का डेरिवेटिव वन अपॉन y, फिर y का derivative dy by dx। तो इन चीज़ों को कभी नहीं छोड़ना है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप ध्यान से करना है, क्योंकि अगर एक भी चीज़ छूटी तो पूरा क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। ठीक, चलिए अब इसके आगे बढ़ रहे हैं हम, तो हमको क्या चाहिए, d u upon d x, तो ये u उस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा, एक स्टेप और कर लेते हैं, d u upon d x, ये u divide में मल्टीप्लाई में जाएगा तो u, और ये हो जाएगा अपना log y plus x upon y d y by d x। ठीक है, अब u की वैल्यू यहाँ पर पुटअप कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, d u upon d x equal to u क्या है हमारा, y की डिग्री x, तो y की डिग्री x और ये आ जाएगा अपना log y plus x upon y d y by d x। तो हमने अभी सिर्फ एक चीज़ फाइंड करी है, क्या, d u upon d x। ठीक, अब हम फाइंड करेंगे d v upon d x। तो v क्या है सबसे पहले वो लिख लेंगे यहाँ पर हम। अब सेकंड चीज़ कर रहे हैं, तो ये फर्स्ट और सेकंड करके मैं इसलिए समझा रही हूँ ताकि आपको एक एक चीज़ क्लियर समझ में आ सके। ठीक है, तो v क्या है अपना, x की डिग्री y, तो d v upon d x find करना मतलब v का x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, तो यहाँ पर log का यूज करना पड़ेगा, तो टेकिंग log बोथ साइड, तो ये हो जाएगा log v इक्वल टू, यहाँ पर भी log x की डिग्री y, तो y आगे आ जाएगा तो ये हो जाएगा y log x। अब यहाँ पर हम लगा देंगे d upon d x of log v equal to d upon d x of y log x। तो यहाँ पर भी दो फंक्शन है मल्टीप्लाई में, तो प्रोडक्ट रूल लगेगा, लगा देते हैं। log v का डेरिवेटिव वन अपॉन v और v का derivative d v upon d x equal to, सबसे पहले फर्स्ट का डेरिवेटिव, तो y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, d y by d x, second as it is, clear, second as it is, first का डेरिवेटिव बीच में प्लस, अब क्या होगा, y एज इट इज आ जाएगा, log x का डेरिवेटिव वन अपॉन x और x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में वन, इसलिए लिखेंगे नहीं। ठीक, ये हो गया। अब d v upon d x, ये जो v है ये इधर डिवाइड में उस तरफ जाके मल्टीप्लाई में, तो v मल्टीप्लाई में गया, ये क्या हो गया, log x d y by d x plus y upon x।
तो ये क्या आ गया अपना, अभी v की वैल्यू और रखेंगे, v की वैल्यू क्या है, x की डिग्री y, तो ये आ गया अपना d v upon d x equal to x की degree y log x d y upon d x plus y upon x। तो अभी हमने एक और चीज़ फाइंड कर ली d v upon d x. अब हमको फाइंड करना है d w upon d x, ठीक है। तो कहाँ फाइंड करूँ, तो आप एक काम करिए, ये जो फर्स्ट वाला है इसको नोट कर लीजिए और जो सेकंड वाला है इसको मतलब पूरा ही नोट कर लीजिए स्टार्टिंग से, ठीक है। इसके आगे का हम सॉल्व करेंगे अब। तो अभी हमने क्या करा है, इन चीज़ों की ज़रूरत पड़नी है और d u d x d v d x की ज़रूरत पड़नी है, इसलिए हमने इनको अलग लिख लिया। अब हम तीसरी चीज़ फाइंड कर रहे हैं यहाँ पर। थर्ड चीज़ क्या है हमारी, d w upon d x, यानी डब्ल्यू का फाइंड करना है। तो डब्ल्यू क्या है अपना, एक्स की डिग्री एक्स, ठीक है। तो वही टेकिंग लॉग बोथ साइड, तो ये हो जाएगा log w equal to x log x। तो यहाँ पर वही एन लॉग एम वाला फॉर्मूला लग गया। डेरिवेटिव फाइंड करेंगे, डायरेक्ट फाइंड कर रही हूँ। लॉग डब्ल्यू का डेरिवेटिव वन अपॉन डब्ल्यू, फिर डब्ल्यू का derivative d upon d x of w equal to x log x, product rule लगेगा। सबसे पहले एक्स का डेरिवेटिव वन, लॉग एक्स अपना एज इट इज, बीच में plus x as it is, log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, तो एक्स से एक्स कैंसिल होके ये हो जाएगा वन, और ये डब्ल्यू उस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा d w upon d x equal to w, ये हो जाएगा अपना लॉग एक्स प्लस वन, और डब्ल्यू की वैल्यू क्या है अपनी एक्स की डिग्री एक्स, तो यहाँ आ जाएगा d w upon d x equal to x की degree x log x plus one. तो ये आ गई हमारी तीसरी चीज, ठीक। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो d w upon d x है इसको भी मैं अलग लिख ली, आपको नहीं लिखना है ना, मैं इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि इसकी अभी मुझे ज़रूरत लगेगी, ठीक है। तो एक्स की degree x log x plus one, तो ये आपको अलग से नहीं लिखना है, मैं इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं पूरा हटा चुकी हूँ और इसकी मुझे यहाँ पर ज़रूरत लगने वाली है, ठीक है। तो इसको आप वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए, पहले आपने पूरा कर लिया था, अब उसके बाद आपको यहाँ से नोट करना है ये पूरा, ठीक। अब उसके आगे क्या करना है मैं आपको बताती हूँ, पहले इसको नोट कर लीजिए। अब इसके आगे ये आपने नोट कर ही लिया, अब हमको लिखना है फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, क्योंकि इक्वेशन फर्स्ट में ही क्या है d u upon d x, d v upon d x, d w upon d x equal to zero. इसमें हम ये पूरी की पूरी वैल्यू पुटअप कर देंगे। तो हमको क्या लिखना है, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। तो चलिए वैल्यू पुटअप करेंगे अब हम d u upon d x की, ठीक है। तो d u upon d x की वैल्यू पुटअप कर दी, अब d v upon d x की करेंगे plus d w upon d x, ठीक। अब इनकी कोई ज़रूरत नहीं है, इनको मैं हटा देती हूँ।
ये मैंने सिर्फ इसलिए लिख कर रखे थे क्योंकि इनकी अभी हमको ज़रूरत लगनी थी, इसीलिए। ठीक, समझ में आ गई बात। तो d u upon d x find किया, d v upon d x find किया, d w upon d x find किया, फिर उसके बाद फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, और इक्वेशन फर्स्ट उठा के उसमें हमने ये सारी वैल्यूज पुटअप कर दी। अब हमको यहाँ पर क्या बोला गया है कि हमको d y upon d x find करना है। तो यहाँ पर आप देखें d y upon d x यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर नहीं है। तो हमको क्या करना है, जो d y upon d x वाले जितने भी टर्म्स हैं अलग अलग, उन सभी को अलग कर लेना है। ठीक है, तो सबसे पहले y की डिग्री x का अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा y की डिग्री x log y, इसका अंदर मल्टीप्लाई करेंगे हम, ये वाला जो y है ये ऊपर आएगा तो माइनस वन हो जाएगा, तो y की डिग्री x माइनस वन हो जाएगा। इस y को मैं हटा रही हूँ, डायरेक्ट लिख रही हूँ। तो यहाँ हमने लिखा x इंटू वाई, y की डिग्री यहाँ क्या है x, और ये ऊपर आके माइनस वन, तो ये हो जाएगा x माइनस वन, और ये क्या हो जाएगा d y by d x. Clear? ठीक है, तो यहाँ हो गया। अब इसका, इसका काम हम खत्म करते हैं। तो अब x की डिग्री y का अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा x की degree y log x d y upon d x। अब इसका इसमें मल्टीप्लाई भी होगा, बीच में प्लस है ना, तो ये x ऊपर आएगा तो माइनस वन, तो x की डिग्री y यहाँ पर है, ये ऊपर आके माइनस वन, तो ये हो जाएगा बीच में प्लस x की degree y minus one into y। ठीक, इसका भी इधर दोनों जगह मल्टीप्लाई होगा, बीच में प्लस था इसलिए पहले यहाँ फिर यहाँ। अब इसकी बात करते हैं, x की degree x log x plus one में होगा तो x की degree x equal to zero. अब हम क्या करेंगे, ये जो dy by D x वाले टर्म्स हैं इनको इस तरफ रखेंगे, बाकी सभी कुछ उस तरफ भेज देंगे। तो हम क्या करते हैं, dy by D x वाला कौन कौन सा टर्म, एक तो ये वाला है, एक तो ये वाला है, दोनों में से अगर हम dy upon d x common ले लेते हैं तो क्या बचता है, x इंटू वाई की डिग्री x माइनस वन, और यहाँ पर क्या बच रहा है अपना, बीच में प्लस x की डिग्री y log x। ठीक, बाकी सभी कुछ उस तरफ भेज रहे हैं, तो क्या क्या जाएगा उस तरफ, ये जाएगा, ये dy by D x, ये डी, ये जाएगा, ये जाएगा और ये जाएगा। और आप देख रहे हैं सारे के सारे टर्म्स हैं प्लस के, उस तरफ जाएंगे तो सारे के सारे माइनस हो जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, एक साथ इनका माइनस लगा के ब्रैकेट के अंदर सभी को लिख देंगे। ठीक है, तो चलिए करते हैं। तो y की डिग्री x log y उस तरफ गया, ये उस तरफ भेज दिया, और ये तो dy by D x वाले हैं दोनों, ये जाएगा उस तरफ, प्लस x की degree y minus one into y, ठीक है, और ये जाएगा। तो आप एक काम कर सकते हैं कि इसका अंदर मल्टीप्लाई ना करें तो भी बेटर है। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ पर dy by D x तो है ही नहीं, तो यहाँ पर हम यही करते हैं, एक साथ ही लिखा रहने देते हैं।
तो ये एज इट इज एक्स की degree x log x plus one और लगे तो ये ब्रैकेट हम स्क्वायर ब्रैकेट बना देते हैं। ठीक, समझ में आ गई बात। ये भी उस तरफ गया माइनस का है, ये भी इस तरफ गया माइनस का है, ये भी इस तरफ गया ये माइनस का, माइनस एक साथ हमने बाहर लगा दिया। ठीक, अब ये जो है ये dy by D x के मल्टीप्लाई में डिवाइड में चले जाएगा। ठीक है, तो एक स्टेप और लगेगी, यहाँ कर देती हूँ मैं। तो d y upon d x equal to minus y की degree x log y plus x की degree y minus one into y plus x की degree x log x plus one bracket close upon ये पूरा का पूरा क्या है, ये x, y की degree x minus one plus x की डिग्री y log x। लीजिए, तो यहाँ पर ये जो फंक्शन हमको दिया था इसका हमको फाइंड करना था derivative d y upon d x find करना था सीधा सीधा। तो d y upon d x find करना है, मतलब d y upon d x के फॉर्म में ही आंसर हमको देना होगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर 33। तो ये इंपॉर्टेंट भी है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान से काम करना होगा। सबसे पहले तो हमने क्या करा, मैं एक बार और स्टार्टिंग से आपको पूरा बता देती हूँ, और जिन लोगों को समझ में आ गया है कोई दिक्कत नहीं, वीडियो को आगे बढ़ा के देख सकते हैं। तो यहाँ पर y की डिग्री x को u सपोज किया, x की डिग्री y को v, इसको w। ठीक है, इसके बाद हमने क्या किया कि ये हो गया u, ये v, ये w और a की degree b as it is. अब हमको फाइंड करना था differentiate, differentiation with respect to x, तो हमने यहाँ पर डेरिवेटिव फाइंड किया विद रिस्पेक्ट टू x, इससे हमको क्या मिला, ये तो हो गया जीरो, मतलब कि d u upon d x, d v upon d x, d w upon d x find करना था। तो हमने क्या किया, पहले इसको फाइंड किया, फिर इसको फाइंड किया, फिर इसको फाइंड किया, क्योंकि एक साथ फाइंड करना थोड़ा दिक्कत वाला काम हो जाएगा, इन सभी को कैलकुलेट करने में बहुत ज़्यादा हौच पौच हो जाएगा, इसलिए हमने क्या किया, d u upon d x find किया, वैल्यू रख दी d v upon d x की और d w upon d x की वैल्यू रखी। फिर हमने क्या किया कि जो d y upon d x वाले टर्म्स हैं उनको अलग कर लिया और जो without d y by d x वाले टर्म थे उनको उस तरफ भेज दिया। ठीक है, फिर यहाँ से ये चलेगा इधर, तो ये आ गया हमारा d y by d x. तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर 33 कंप्लीट। ठीक है, सो आज की क्लास में बस इतना ही करेंगे। ये जो हमारी Exercise 5.5 है इसके सारे क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से करने हैं। तो हालांकि अगला जो वीडियो रहेगा उसमें हम Exercise 5.5 स्टार्ट करेंगे। और आई होप कि आज की क्लास में मैंने जो एग्जाम्पल आपको कराया, जो कॉन्सेप्ट आपको समझाया, वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।